नमस्कार, मैं नरगिस मंसूरी स्वागत करती हूँ आप सभी का next9life में। और आज की खबरें कुछ इस प्रकार हैं। india vs England, Cheteshwar Pujara की जगह लेने को तैयार है ये बल्लेबाज, वनडे और टी ट्वेंटी में कर चुका है धमाल। इंग्लैंड और भारत के बीच पाँच मैच की सीरीज का पहला मैच ड्रॉ पर खत्म हुआ और इस मैच में टीम इंडिया काफ़ी आसानी से जीत सकती थी, लेकिन पांचवें दिन लगातार बारिश होने के चलते टीम इंडिया की उम्मीदों पर पानी फिर गया और इस मैच में टीम की दीवार कहे जाने वाले चेतेश्वर पुजारा का बल्ला एक बार फिर से नहीं चला। छोटे पर्दे का सबसे ज़्यादा पसंद किए जाने वाले show the kapil Sharma show लंबे समय से बंद है और फैंस को शो का बेसब्री से इंतजार है। अब एक बार फिर सबको हंसाने के लिए कपिल अपनी पूरी टीम के साथ वापसी करने जा रहे हैं। कपिल शर्मा ने वापसी की पूरी तैयारी भी कर ली है। उन्होंने इसकी झलक भी फैंस के साथ साझा की है। और कपिल शर्मा ने एक सोशल मीडिया पोस्ट किया है जिसमें उन्होंने अपने मोहल्ले की झलक फैंस को दिखाई है। टीका लगवा चुके लोगों के लिए मुंबई लोकल 15 अगस्त से होगी शुरू और आज से हेल्प डेस्क पर हो रहा सर्टिफिकेशन। 15 अगस्त नज़दीक आ रहा है, लेकिन ऐप पर काम अभी भी चल रहा है। सरकार के मुताबिक तकरीबन दोनों डोज ले चुके तकरीबन 19 लाख लोग हैं और ऐसे में आगे जाकर क्यूआर कोड के लिए ही भीड़ ना हो, इसलिए रेलवे और राज्य सरकार ने आज से ऑफलाइन प्रक्रिया शुरू कर दी है। और अब बात करेंगे big boss OTT के बारे में। कंटेस्टेंट ने किया बिग बॉस का कुकर ब्लास्ट, घर में मचा हंगामा, फोटो हुई वायरल। big boss OTT दर्शकों के मनोरंजन के लिए शुरू हो चुका है और big boss OTT को 24 घंटे वूट सिलेक्ट पर लाइव देखा जा सकता है। शो हाल ही में शुरू हुआ है और बिग बॉस के घर में शुरू होते ही हंगामे होने लगे हैं। शो अभी से धमाल मचाने लगा है और दो दिन में ही कंटेस्टेंट के बीच झगड़े होने शुरू हो गए हैं। हाल ही में शो से टीवी एक्ट्रेस रिधिमा पंडित का एक मज़ेदार वीडियो भी बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, जिसमें वो अर्शी खान की एक्टिंग करती नजर आ रही हैं। वहीं अगर बात करें बिग बॉस के घर की, तो बिग बॉस के घर से एक फोटो वायरल हुई है जिसमें कुकर ब्लास्ट हुआ दिखाई दे रहा है। और अब बात करते हैं आईपीएल के बारे में। आईपीएल की पांच टीमों को राहत। न्यूजीलैंड ने बांग्लादेश को पाकिस्तान के लिए टीम की घोषणा की है और आईपीएल में खेलने वाले सात खिलाड़ियों को आराम। इंडियन प्रीमियर लीग के फ्रेंचाइजियों के लिए राहत की खबर आई है। आईपीएल फेज टू के लिए न्यूजीलैंड के खिलाड़ी उपलब्ध रहेंगे और न्यूजीलैंड cricket बोर्ड ने आईपीएल में खेलने वाले सभी सात खिलाड़ियों को बांग्लादेश और पाकिस्तान दौरे में आराम दिया है। हालांकि इन सभी खिलाड़ियों को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए घोषित पंद्रह सदस्यीय टीम में शामिल भी किया गया है।
और ऐसे में ये उम्मीद जताई जा रही है कि ये सभी खिलाड़ी 19 सितंबर से यूएई में होने वाली आईपीएल फेज टू के लिए उपलब्ध रहेंगे। वहीं ऑस्ट्रेलिया के डेविड वार्नर भी आईपीएल फेज टू में खेल सकते हैं। लॉर्ड्स में कोहली और टीम इंडिया दोनों का रिकॉर्ड खराब। चार पारियों में विराट के केवल पैंसठ रन और टीम इंडिया 18 टेस्ट में केवल दो ही जीत सकी। टीम इंडिया के कप्तान virat kohli का लॉर्ड्स में रिकॉर्ड अच्छा नहीं रहा। उन्होंने यहाँ दो टेस्ट मैचों की चार पारियों में सिर्फ पैंसठ पैंसठ रन बनाए हैं और एक बार वे यहाँ बिना खाता खोले भी आउट हो चुके हैं। भारत की मौजूदा टीम में यहाँ सबसे सफल बल्लेबाज अजिंक्य रहाणे हैं। उन्होंने उन्होंने यहाँ दो टेस्ट में एक सौ उनचालीस रन बनाए हैं और लॉर्ड्स की जंग भारतीय टीम के लिए बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाली है। दरअसल cricket का मक्का कहे जाने वाले इस ऐतिहासिक मैदान पर भारत का रिकॉर्ड बहुत ही ज़्यादा निराशाजनक रहा है। और अब बात करते हैं sunil shetty के बारे में। एक्टर ही नहीं, बड़े बिजनेसमैन भी हैं sunil shetty. आलीशान अपार्टमेंट है, महंगी कारें हैं, जानिए उनकी कुल संपत्ति। sunil shetty बॉलीवुड का जाना माना नाम है। एक्टिंग के अलावा उन्होंने भागम भाग, रक्त और खेल जैसी फिल्में प्रोड्यूस भी की हैं। फिल्मों के अलावा वो एक बड़े व्यवसायी भी हैं। एक्टिंग और फिल्म निर्माण के अलावा अपने बिजनेस से भी बहुत कुछ कमाते हैं। मुंबई में उनका खुद का एक रेस्टोरेंट है, जिसकी खासियत उदुपी क्यूजाइन है। एक वेबसाइट के मुताबिक sunil shetty करीब 100 करोड़ की संपत्ति के मालिक हैं। इनमें उनके महंगे अपार्टमेंट से लेकर कई महंगी कारें भी शामिल हैं। kareena kapoor के बेटे जहांगीर के नाम पर विवाद, सैफ अली खान की बहन ने किया बचाव। बॉलीवुड एक्ट्रेस kareena kapoor खान अपने छोटे बेटे को लेकर शुरुआत से ही काफी प्रोटेक्टिव नजर आई हैं, जबकि बड़े बेटे तैमूर अली खान के वक्त में ऐसा नहीं था। तैमूर के जन्म के बाद ही उनको तैमूर के जन्म के बाद ही उनकी फोटो सोशल मीडिया पर सामने आ गई थी। वहीं कुछ दिन बाद नाम भी रिवील हो चुका था। हालांकि तैमूर के नाम को लेकर उस वक्त काफी हंगामा हुआ था, जो कि करीना के छोटे बेटे के नाम को लेकर भी शुरू हो चुका है। तैमूर के बाद अब छोटे बेटे की वजह से kareena kapoor को फिर से सोशल मीडिया पर ट्रोल किया जा रहा है। इस बीच kareena kapoor की ननद यानी सैफ अली खान की बहन सबा खान ने अपने छोटे भतीजे का बचाव भी किया है। एक्ट्रेस नहीं बनना चाहती थी रेखा, शादी करके बच्चों को संभालने का था सपना। बॉलीवुड की दिग्गज अभिनेत्री रेखा एक ऐसी अदाकारा हैं जिनका चार्म उम्र के साथ इस पड़ाव में भी आकर कम नहीं हुआ है। आज भी रेखा के कई दीवाने हैं। रेखा काम के साथ-साथ अक्सर अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी खूब सुर्खियां बटोरती हैं। हालांकि उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में लोगों को उतना नहीं पता जितना रेखा बताती हैं। वो अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर कभी भी कोई बात नहीं करती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि रेखा कभी भी एक्ट्रेस नहीं बनना चाहती थी? जी हाँ, रेखा कभी भी एक्ट्रेस नहीं बनना चाहती थी। वो तो शादी करके घर बसाना चाहती थी, लेकिन होनी को तो कुछ और ही मंजूर था। किस्मत की लकीरों में जो लिखा था हुआ आखिर वही, और रेखा एक अभिनेत्री बन गई।
और अब बात करते हैं raj kundra केस के बारे में। raj kundra की जमानत याचिका पर अब 20 को होगी सुनवाई, जारी रहेगी न्यायिक हिरासत। अश्लील फिल्म निर्माण और ऐप के जरिए उन्हें प्रसारित करने के केस में गिरफ्तार बिजनेसमैन raj kundra की जमानत याचिका पर मुंबई सेशंस कोर्ट में 20 अगस्त को सुनवाई होगी। अदालत raj kundra और उनके सहयोगी रायन थोप की जमानत याचिका की सुनवाई कर रही है। इससे पहले मजिस्ट्रेट कोर्ट दोनों को जमानत देने से इनकार कर चुकी है। वहीं बॉम्बे हाईकोर्ट में भी raj kundra की जमानत याचिका खारिज हो चुकी। आज की खबरों में फिलहाल इतना ही। जुड़े रहिए next9life से। हम फिर हाजिर होंगे कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।